हेलो गाइज आज हम बनाएंगे soft full count clay तवा तो मैं यहां पे मिट्टी के तवे पे नरम उलायम फुलके बनाऊंगे और इसका पूरा प्रोसेस मैंने दिखाया है कि नरम रोटिया कैसे बनाई जा सकती है और मिट्टी के तवे पे बनावा हर खाना healthy होता है तो इसके benefits उठाए वेल्कम बैक तो मैं चैनल फूड्स लाइप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें विद बेल आइकन मैंने यहां पे टेट कप आटा लिया है ये गेहू का आटा है अब इसे हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर गुनेंगे और नरम आटा तयार करेंगे पानी हम थोड के लिए हम इसे 10-15 मिनट के लिए रखेंगे ताकि यह नरम हो सके मुलायम हो सके रोटिया हमारी नरम बनती है आप चाहें तो आटे में नमक भी आट कर सकते हैं तब तक हम तवा को गरम कर लेंगे तो मीडियम फ्लेम पे हम तवे को गरम करेंगे मैंने इस मिटी के दवे प आप मेरे पिछले वीडियो से ले सकते हैं तो हम इसे कपड़े से थोड़ा सा पोच कर फिर यूज करेंगे तो 10-15 मिनट हो चुके हैं आटे को नरम मुलायम हो चुका है आटा हमारा और हमने इसे फिर से नीट कर लिया है थोड़ा सा 2-4 मिनिट के लिए अब हम एक छोटा टॉले मैं और इसे फ्लैट करेंगे और सूखे आटे में डस्ट करेंगे एंडेंड फिर हम इसे बेलेंगे हम पार में हम इसे गोल लेंगे इस तरीके से कि आपको जितनी पतली रोटी चाहिए आप उत्ना पतला बेले यह देखे रोटी हमारी त्यार हो गई तब भी गरम हो चुका है अब हम इसे सेख लेंगे तो हम यहां पर चार से पांस सेकेंड के लिए गरम तवे पे इसे एक साइट पकाएंगे एंड देन फ्लिप करेंगे इसे तब तक हम दूसरी रोटी भी त्यार कर लेंगे तो आप अपने बिजी शीडियोल में कभी-कभी वीकेंड में मिट्टी के बरतनों पे खाना बनाकर एंजॉय कर सकते हैं काफी अच्छा टेस्ट आता है इससे और इसे काफी सारे हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं तो यह तीन से चार सेकेंड हो चुके हैं नेक्स साइट भी हम 5- साст के लिए चुक करेंगे एंडट फिलय पे पर इस तरह के से फुलाएंगे तो देखे कैसे हमारा फूल कह रैडी हो गया ऐ है कैसा क्झी का फेसा अफ्ट बने है trust इस तरह किसे आप क्या अगर पसंद आता है तो प्लीज इसेलाइक कर दे और शे और शेयर करे बाएं और अगर मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब ने के है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले विद बेल आइकन तो गाइज हमारे फुल के त्यार हैं मिट्टी के तवे पे बने हुए सोंदी खुश्बू आले फुल के रेडी हैं सर्फ करने के लिए तो आप भी रेसिपी एंजॉ